मुस्लिम उलिमाओं के साथ सपा विधायक अबु आसिम आजमी ने की स्वास्तेमंत्री राजेश टोपे से मुलाकात रमजान में पांच वक्की और तरहवी की नमाज के लिए गाइडलाइन के तहट मांगी अनुमती मेरफिक कामदार इंदोस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है समाजवादी पार्डी के महाराष्टे के प्रदेश अध्यक्ष तता विधायक अबु आसिम आजमी उनके भिवन्डी के पार्डी के सहयोगी विधायक रहिश शेक इन्होंने कई सामाजिक संस्ता है और मुस्लिम उल्माओं को ले करके महारष्टर राज्यक के स्वास्त्यमंद्री राजिस टोपे से मुलाकात की मुलाकात के दो एहम मुद्दे थे अचानक विकेंड लॉकडाउन बोल करके जिस तरीके से पूरा लॉकडाउन लगाया जा रहा है उसके उपर इन तमाम लोगों ने स्वास्त्यमंद्री राजिस टोपे से चर्चा की साथ ही आने वाले 14 या 15 अपरेल से रमजान माज शुरू हो जाएगा तो रमजान माह में कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए उसकी पूरी गारेंटी जो है लिखित रूप में ट्रस्टियों से लेते हुए पांच वक्की नमाज और तरावी की नमाज पढ़ने की अनुमती दी जाए यह दो प्रमुग मांगे रखी गई क्या इस पूरे मामले को लेकर विदायक सपाप्रदिश अबुआसिम आजमी ने जानकरी दी और विदायक रईश शेक ने जानकरी दी सुनिये मैं इस वक्त राजश कोपी जी के घर पे हूँ और अभी गरावबु आसमाजमी साब और खालीद अश्यव साब और तमाम उन्वाओं के साथ हम लोगों ने उनसे मुलाकात की दो बुद्धो रमजान आरा है और हम चाहते हैं कि जो तरावी की इसाज़त है हम लोगों को मि अगर आप इस तरह से फुल लोगों कर देंगे तो लोगों में इतना अक्रोश होगा कि आपके खिलाव रस्ते बुद्रेगे और यह सरकार के खिलाफ लोग जाए रोजी रोटी और स्कूल फीज पिजली की बिल इस पर पहले जवाब दीजिये और उसके बाद लोगडाउन के यह हम बोल किया है उन्होंने वादा किया कि दो दिन के अदर सीम से बात करके इसके तालुक से कोई नो कोई वो हल निकालेंगे हम लगातार सारे मिनिस्टर से सबसे बात कर रहे हैं कि यह बात सिर्फ हमारी नहीं है लोगडाउन की वज़े से जो अभी होने वाली परिसिती है उसके खिलाफ हम है यह हम कहने दो कर दो